Like, share and subscribe my channel. So friends, यहाँ पर हम लोग आज RO/ARO के पेपर को डिस्कशन करेंगे। हमारी आज की जो सीरीज़ है वो है बी है, राइट। सो यहाँ पर फर्स्ट जो क्वेश्चन हमारा दे, दिया हुआ है, तत्सम शब्द इसमें से निकालना है, जिसमें इसका आंसर होगा जीर्ण। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है अगहन का तत्सम रूप कौन सा होगा। सो, यहाँ पर जो ए ऑप्शन है अग्र हायण, वो इसका उत्तर होगा। नेक्स्ट है हमारा, इसमें तद्भव बताना है, चौदह इसका उत्तर होगा तद्भव के रूप में। आभ्यंतर का तद्भव इसमें भीतर होगा दोस्तों, भीतर। करपट का तद्भव यहाँ पर कपड़ा होगा। वह बहुत खाता है, यहाँ पर इसका जो विशेषण है अनिश्चित परिमाणवाचक यानी डी ऑप्शन। यहाँ गुणवाचक विशेषण में ए ऑप्शन होगा, वह नटखट बालक संगीत नहीं सुन रहा है। सतीश चंचल बालक, इसका ऑप्शन जो है बी है, गुणवाचक विशेषण होगा चंचल का। नेक्स्ट है हमारा मानसिक विशेषण किस मूल शब्द से बना हुआ है, यह है दोस्तों मानस से। सो ऑप्शन यहाँ पर बी राइट होगा, मानस। नेक्स्ट है हमारा चारित्रिक विशेषण शब्द का मूल शब्द कौन सा है, तो यहाँ ऑप्शन ए होगा चरित्र। नेक्स्ट है मीमांसा, इसका ऑप्शन है सी समालोचन, राइट, ऑप्शन सी समालोचन। नेक्स्ट है बिजली का पर्यायवाची है Saudamini, B option is the right answer, Saudamini. यहाँ पर लक्ष्मी का पर्यायवाची नहीं है पूछा है दोस्तों, जिसका उत्तर होगा Bharti, Bharti is the right answer. यहाँ दोस्तों पूछा है कपड़ा का पर्यायवाची नहीं है, वो है वासन, D is the right answer. Again the मेघ का पर्यायवाची नहीं है, वो है दामोदर। नेक्स्ट यहाँ आविर्भूत का सही विलोम है, वो है तिरोभूत, C is the right answer. क्षणिक का सही विलोम है शाश्वत, B is the right answer. अग्रज का है यहाँ पर अनुज, C is the right answer. Next है हमारा, इसमें से बताना हमें गलत कौन सा है, तो अनुचर और परिचर, D option that is Anuchar and Parichar is the right answer, जो यहाँ पर गलत है। नेक्स्ट यहाँ पर है जो गलत युग बताना है, वो है आच्छादित और परिच्छन्न, सी ऑप्शन इसका राइट है। एंड नेक्स्ट इस वर्तनी की शुद्धि बतानी है, तो इसमें यहाँ विवर्त जो है वहाँ वो है right answer, option B. And next next है हमारा शुद्ध वर्तनी शब्द बताना है, जो कि ज्योत्सना है, D option is the right answer. अगला है अशुद्ध बताना है, इसमें उत्कर्षता, option C is the right answer, जो कि अशुद्ध है। नेक्स्ट है एक शुद्ध वाक्य बताना है, जिसमें यहाँ पर पहला ए, प्रत्येक विद्यार्थी को चाहिए कि वो हिंदी की अनेक पुस्तकें पढ़े, वो इज़ द राइट आंसर. यहाँ एक वाक्य अशुद्ध है जो कि C is the right answer, उसके घर के पास एक मिठाई की दुकान है, तो एक यहाँ पर गलत है। कोई शत्रु नहीं जन्मा है, इसका उत्तर होगा ऑप्शन सी अजात शत्रु।
खोज करने वाले को अन्वेषक कहते हैं, so A is the right answer. Next है जिसकी ग्रीवा सुंदर हो उसे कहते हैं सुग्रीव, ऑप्शन बी। जिसका अनुभव इंद्रियों द्वारा ना हो सके उसका उत्तर यहाँ पर है अतीन्द्रिय, बी। यहाँ वाक्यांशों का शुद्ध युग्म बताना जो कि डी ऑप्शन है, लौट कर आया हुआ। नेक्स्ट परिवा का तत्सम रूप प्रतिपदा होता है, सी। तत्सम शब्द नेक्स्ट बताना thirty two question, ओष्ठ is the right answer, D. Next है यहाँ पर तद्भव शब्दों में तत्सम पर्यंक या पलंग, option C is the right answer. Next है हमारा तद्भव बताना जो कि आंसू, इसका अश्रु होता है, इसलिए option A is the right answer. Next कपित का तद्भव यहाँ पर कैथा होगा, ऑप्शन बी। नेक्स्ट गुणवाचक में यहाँ पर ऑप्शन ए उचित होगा, उचित is the right answer. Next यहाँ विशेषण संज्ञा से नहीं है, उसमें श्रीमान यानी A is the right answer. Next यहाँ पर परमानंद कक्षा में सबसे होशियार छात्र, यहाँ सबसे होशियार यानी गुणवाचक है, यानी option is the A is the right answer. सौर किस मूल शब्द से बना, वह है सूर्य शब्द से बना, यानी option C is the right answer. Next दोस्तों यहाँ पर आ, कौन सा शब्द विशेषण, वो आग्नेय है, ऑप्शन बी। नेक्स्ट यहाँ आकाश का पर्यायवाची शून्य है, ऑप्शन बी। यहाँ सोना का पर्यायवाची कनक आप जानते होंगे, option D, option D is the right answer. Next है उसके प्राण पखेरु उड़ गए, तो पखेरु के यहाँ मतलब है ए पक्षी। नेक्स्ट चंद्रमा का पर्यायवाची नहीं है, उसको सलील, इसमें से ऑप्शन डी नहीं है। नेक्स्ट है यहाँ पर माता का पर्यायवाची नहीं है, वो अम्बु नहीं, वो पानी का पर्यायवाची होता है, B is the right answer. भौतिक का विलोम यहाँ ऑप्शन ए आध्यात्मिक होता है, और यहाँ प्राची का जो विलोम है विपरीत वो प्रतीची है, option B is the right answer. Next forty eight question है समिष्ट का विलोम व्यष्टि, option B is the right answer. यहाँ ऑप्शन सी होगा आग्रह विग्रह, यही आपका गलत आंसर है। नेक्स्ट है आदृत नादृत, option C is the right answer, यहाँ पर इसका उत्तर होगा पचासवें का। नेक्स्ट फ्रेंड यहाँ पर देदीप्यमान, option D is the right answer, जो वर्तनी में पूछा गया है, डी। नेक्स्ट अशुद्ध वर्तनी पूछी गई, इसमें ऑप्शन डी पौराणिक is the right answer. Next है यहाँ पर यह कविता अनेक भाव प्रकट करती है, so C is the right answer. Fifty fourth question है यहाँ पर, इसके बावजूद हम लोगों से हिंदी लिखने में बहुत भूलें हो जाती है, option D is the correct answer. यहाँ अशुद्ध वाक्य बताना है जो कि देश की वर्तमान मौजूदा हालात, यही आपका wrong option B is the right answer. इस क्वेश्चन में परंपरा से चली आ रही बात उसे अनुश्रुति कहते हैं, option D is the right answer. जिसके पास कुछ ना हो उसे अकिंचन कहते हैं, ऑप्शन बी। स्वेद से उत्पन्न हुआ यानी पसीने से उत्पन्न हुआ उसे कहते हैं स्वेदज, option A is the right answer. दोस्तों फिफ्टी नाइन क्वेश्चन में अपरिणित पूछा गया है, इसका उत्तर होगा बी, जिसका विवाह ना हुआ हो, so B is the right answer. And the last question sixty यहाँ पर दुर्निवार पूछा गया है, जिसका इस यहाँ उत्तर होगा ए, जिसे दूर करना कठिन हो। सो फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने सारे के सारे उत्तर दिए हैं, बाकी एक से दो दिन में आपकी की आई जाएगी। जो भी एक दो प्रश्नों का इधर उधर हुआ है तो वो उसमें हम लोग मैच करके देख लेंगे। Thank you very much.